हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F thirteen Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, इसे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन की incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके फ़ोन का जो कॉलिंग का ऐप है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए इस कॉलिंग के ऐप को ना उंगली से दबा के रखेंगे, एक छोटा सा पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको ये जो सर्कल के अंदर आई बटन दिखाई दे रहा है इसे आपको टैप करना है। आपका ना ये वाला पेज आएगा, इस पेज में आपको नीचे की साइड ये स्टोरेज का ऑप्शन मिलता है, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे जो है ना क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको जो है इसे क्लियर डेटा पे टैप करना है, ठीक है। तो आपका जो है ये एक पेज आएगा छोटा सा, इसमें आपको डिलीट का बटन टैप करना है। तो आपका जो है ना ये डेटा और ये जो कैच है इन दोनों के सामने वाला डेटा ये दोनों जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको जो है मोबाइल फोन का कॉलिंग का ऐप रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की जो incoming call screen पे शो नहीं हो रही, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का एक बार जो है सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखिए, इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो इसके अंदर आपको सबसे नीचे की साइड ये सॉफ्टवेयर अपडेट पे आपको टैप करना है। तो आपको जो है ना अगले पेज में ये डाउनलोड इंस्टॉल का आपको ये ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। आपको जो है ना सॉफ्टवेयर अपडेट के इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होगा वो आपका अपडेट हो जाएगा और आपकी जो फ़ोन की incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसके अंदर आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पर आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, तो आपको जो है ना नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है।
आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन की incoming call जो स्क्रीन पे शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को ना रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदर अगर ये मेरे सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है।